ओके, तो जिनको नहीं पता उनको बता दूं कि इन तीनों फोन का डिटेल में CAMERA COMPARISON VIDEO मैं ऑलरेडी दे चुका हूं, तो इसीलिए इस वीडियो में आपको कैमरे के अलावा हर एक चीज का कंपैरिजन मिलेगा, like heating, speed, BGMI, software, sensor, display test वगैरह। एंड उम्मीद है कि आपको इस वीडियो में सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी जो आपको चाहिए, क्योंकि भाई टेस्टिंग में ही चार पांच दिन लग गए थे। तो पूरा वीडियो देखिए, बट उससे पहले नमस्कार दोस्तों, स्वागत है। तो पहली बात, मेन कारण होता है कंपेरिजन वीडियो का प्राइस। इन तीनों फोन का प्राइस एकदम सेम है, बाकी कार्ड ऑफर वगैरह तीनों में लग जाएंगे। एंड मेरे पास इन तीनों ही फोन का आठ दो छप्पन वाला वेरिएंट है। बात करें बॉक्स कंटेंट की, तो तीनों में pin, paper, USB type C cable, एक एक फ्लेक्सिबल केस तो मिलता ही है, साथ में तीनों में एक एक चार्जर भी मिलता है। बॉक्स कंटेंट तीनों का सेम है, तो इसीलिए इस मामले में मैंने तीनों को सेम पॉइंट्स दिए हैं। एंड हाँ, चार्जिंग वाटेज आईक्यू वाले का ही कम है, बट उसके पॉइंट्स मैं चार्जिंग स्पीड में काटूंगा। खैर अब फोन की तरफ चलते हैं। तो भाई तीनों का लुक डिसेंट है, बट पीछे से तीनों ही अलग अलग टाइप के हैं। लाइक X6 में मार्बल टाइप का लुक दिया गया है एंड पॉलीकार्बोनेट बॉडी है, तो टच करने पर सॉफ्ट फील होता है। वहीं Z9 का ब्रश्ड टाइप डिजाइन है, प्लास्टिक बॉडी है, बट मैट फिनिश के साथ में आता है, तो इसीलिए इसको टच करने पर काफी स्मूथ फील होता है। वहीं रही बात 12 प्लस की, तो इसमें सिलिकॉन पॉलीमर बैक है, आप इसे वेगन लेदर भी कह सकते हैं, एंड टच करने पर ये थोड़ा रफ फील होता है। बाकी फिंगर इंप्रेशंस तीनों के बॉडी पर नहीं पता चलते हैं, बट हाँ X6 and Z9 के कैमरे पर इजीली पता चलते हैं। वहीं 12 प्लस के कैमरे पर तो नहीं, बट फ्रेम पर इजीली आते हैं फिंगर इंप्रेशंस। एंड आश्चर्य की बात है कि सिर्फ आठ नौ दिन के यूज में स्क्रैचेस भी मिल गए। कहने को तो रियलमी ने प्लास्टिक फ्रेम पर पीवीडी पॉलिश किया है एंड गूगल सर्च करने पर पता चलता है कि ये पॉलिश स्क्रैच रेजिस्टेंस है एंड फोन को मजबूती देता है। अब अंदर के मजबूती का तो नहीं पता, बट बाहर से स्क्रैचेस मिल जाते हैं। एंड वहीं इन दोनों में नॉर्मल प्लास्टिक फ्रेम दिया गया है जिसमें स्क्रैचेस वाली प्रॉब्लम नहीं है। तो भाई सारे बॉडी डिटेल्स मैंने आपको बता दिए। एंड वैसे फ्रेम वगैरह पर तो आप लेमिनेशन या कवर वगैरह तो लगाएंगे ही, एंड बाकी लुक वाइज कौन सा अच्छा है वो आपकी अपनी पसंद होनी चाहिए, इसीलिए मैंने बॉडी डिटेल्स एंड लुक के मामले में सबको सेम पॉइंट्स दिए हैं। अब भाई लुक वाइज अगर मैं पॉइंट्स काटने लगा ना तो रिजल्ट काफी अनफेयर सा आएगा, होप you understand. But हाँ, डिस्प्ले वाइज दोस्तों X6 के ही पॉइंट्स बढ़ेंगे एंड इसके कई रीजंस हैं। वैसे रीजंस तो अभी मैं बता दूंगा एंड आप लोग वीडियो देखकर बिना सब्सक्राइब किए हुए चले जाएंगे, सब कुछ पता चलता है भाई। अस्सी परसेंट लोग तो सब्सक्राइब ही नहीं करते हैं, पता नहीं क्यों। कर दिया करिए भाई अगर आपके लिए वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल रहती है तो, क्योंकि आप लोगों के लिए फ्री है बट मेरे लिए मोटिवेशन है। खैर बैक टू द टॉपिक, तो भाई तीनों में एमोलेड डिस्प्ले है, एच डी आर टेन का सपोर्ट है, ब्राइटनेस भी तीनों का काफी ज्यादा है, नियरली सेम भी है, बस रियलमी का थोड़ा ज्यादा दिखेगा बट वो उन्नीस बीस वाला ही फर्क है। एंड सनलाइट के प्रेजेंस में भी तीनों में विजिबिलिटी में कोई दिक्कत नहीं आएगी। बट हाँ, X6 के पॉइंट्स मैं इसलिए बढ़ाने के लिए बोला था क्योंकि सिर्फ इसी में Dolby Vision and max resolution का सपोर्ट है एंड सिर्फ इसी में गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन भी है। एंड ये प्रोटेक्शन चालीस पचास हजार के फोन में दिया जाता है, बट इस बीस हजार के फोन में देखकर अच्छा लगा। बट जो भी हो, स्क्रीन प्रोटेक्टर लगा के रखिएगा तीनों ही फोन में, क्योंकि है तो ग्लास ही।
खैर वैसे सिर्फ X6 में ही 1920 हर्ट्ज की हाई PWM frequency है, जिसके चलते डिस्प्ले कम फ्लिकर होता है, जो कि क्लियरली आप देख सकते हैं। एंड इसके चलते आंखों पर थोड़ा कमजोर पड़ता है। एंड वहीं डिस्प्ले की थिकनेस आप नीचे साइड देखें तो कम आपको X6 में ही मिलेगा। तो इन चार रीजन की वजह से X6 के पॉइंट्स कुछ ज्यादा ही डिस्प्ले के मामले में बढ़ेंगे, बट कुछ पॉइंट्स मैं काटूंगा भी, वो इसलिए क्योंकि X6 में यूट्यूब पर HDR का सपोर्ट किसी भी वीडियो में नहीं मिलता है। HDR 10 प्लस का सपोर्ट है फिर भी नहीं मिलता, पता नहीं क्यों। बट हाँ, नेटफ्लिक्स वगैरह पे आपको HDR and Dolby Vision इस फोन में मिल जाएगा। वैसे तीनों का डिस्प्ले का कलर अच्छा है, बट सबसे ज्यादा अच्छा 12 प्लस का लगा, क्योंकि 12 प्लस का थोड़ा कॉन्ट्रास्ट ज्यादा है, थोड़ा अच्छा लगता है। तो इस चीज के चलते मैं 12 प्लस के पॉइंट्स तो इंक्रीज कर देता, बट दोस्तों 12 प्लस में ही सिर्फ मैक्स रिजोल्यूशन पर वीडियो देखने में काफी जिटर देखने को मिलता है। चाहे आप यूट्यूब पर मैक्स रिजोल्यूशन में वीडियो देखिए, चाहे 4K video आप डाउनलोड करके ही क्यों ना देखिए, तो जिटर मिलता है। एंड ये एक बार नहीं, मुझे बार बार देखने को मिला। एंड वहीं 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट तो तीनों में दिया गया है, बट सिर्फ 12 प्लस में ही यूट्यूब पर 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट सपोर्ट नहीं करता है। तो भाई जो एक पॉइंट ट्वेल्व प्लस के एक्स्ट्रा बढ़ रहे थे वो इन दोनों रीजन के चलते घट जाएंगे। तो इसीलिए ओवरऑल डिस्प्ले के मामले में X6 ही बेटर निकल कर आता है। खैर अब साइड वाइज देखें तो राइट में पावर बटन एंड वॉल्यूम की है, लेफ्ट में कोई सेटअप नहीं है तीनों में। एंड नीचे की ओर भी तीनों का सेटअप सेम है, speaker, port, mic and SIM slot है, जिसमें आप दो सिम बस लगा सकते हैं। बट ऊपर की तरफ सिर्फ Z9 में ही ऑक्स जैक नहीं मिलता है, वहीं X6 में ऑक्स पोर्ट के साथ में IR blaster भी है। तो इसीलिए X6 के दोस्तों पोर्ट्स एंड बटन के मामले में पॉइंट्स बढ़ेंगे। खैर वैसे तीनों में ही मीडिया आउटपुट के लिए डुअल स्पीकर का सपोर्ट दिया गया है एंड जियान काफी अच्छा गा रहा है। नहीं समझ में आया अब समझिए,
मेरा गला है बहुत सुरीला। मैं हूँ जियान, मैं हूँ बड़ा ताकतवर। जियान, मैं हूँ बड़ा ताकतवर। मेरा।
समझ गया ना। खैर वैसे तीनों के स्पीकर का लाउडनेस मुझे काफी डिसेंट लगा, बट साउंड क्वालिटी मुझे थोड़ा 12 प्लस का बेटर लगा। खैर वैसे इन हैंड एक्सपीरियंस की बात करें तो तीनों की लंबाई चौड़ाई नियरली इक्वल है, बट भाई सबसे लाइट वेटेड X6 है। एंड मैं सच बोलूं तो यार मुझे X6 का वेट डिस्ट्रीब्यूशन काफी बैलेंस्ड लगा। बाकी दोनों काफी ठोस फील होते हैं, बट ये थोड़ा खोखला टाइप फील होता है, मतलब काफी कंफर्टेबल लगता है। तो इसीलिए इसके मैं थोड़े पॉइंट्स बढ़ाऊंगा। अब परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो भाई देखिए प्रोसेसर तो तीनों ही फोन का अच्छा है day to day life use के लिए, बट तीनों में बेस्ट कौन सा है उसको जानने के लिए पहले मैंने एंटरटू चेक किया एंड फिर थ्रॉटल टेस्ट किया। तो भाई इन दोनों टेस्ट में बेटर Z9 था, वहीं X6 थोड़ा ढीला रह गया। लाइक यार 15 मिनट एंड 30 मिनट के थ्रॉटल टेस्ट में 70% से ज्यादा सीपीयू थ्रॉटल किया X6 का सिर्फ। इसका मतलब सिर्फ X6 ही हाई परफॉर्मेंस पर हीट होने के बाद अपना परफॉर्मेंस डाउन कर लेगा। बट भाई मैं सॉफ्टवेयर रिजल्ट पर ज्यादा भरोसा नहीं रखता। इस वीडियो में भी आपने देखा होगा कि टेस्ट रिजल्ट कुछ और था एंड रियल लाइफ में कुछ और, तो इसीलिए मैं रियलिटी जानने के लिए सबसे पहले धूप में गया छत पर। ऐसे कुछ कंडीशन में ऐसे कुछ रिजल्ट मिले एंड इस रिजल्ट में मैक्स टेम्परेचर X6 का ही कम था। एंड इवन इतने हीट पर भी मैं जब तीनों ही फोन को यूज कर रहा था तो ऐसा नहीं कि X6 में कुछ अलग सा बहुत ज़्यादा लैग मिल रहा था। आप खुद देख लीजिए, तीनों में मैं नॉर्मल यूज़ कर रहा हूँ, नॉर्मली चल रहा है तीनों फोन एंड इस समय मैक्स टेम्परेचर वही चालीस प्लस ही है। पर भाई थ्रॉटल रिजल्ट के अकॉर्डिंग इस फोन में एकदम लैग होना चाहिए था गर्म होने के बाद, क्यों? सही बात है। हाँ, इसीलिए मैं कहता हूँ कि सॉफ्टवेयर रिजल्ट देना और रियल लाइफ में टेस्ट करके रिजल्ट देने में काफी अंतर होता है, माइंड इट। वैसे एक चीज और माइंड में रखिएगा कि जो मैं 43 44 डिग्री दिखाता हूँ वो दोस्तों मैक्स टेम्परेचर होता है, मतलब कि यार कैमरे साइड या प्रोसेसर साइड सिर्फ उतना ज़्यादा हीट होता है, फोन के बीच वाले पार्ट या उसके नीचे वाले पार्ट में चार डिग्री तक का अंतर मिल जाता है। नहीं तो भाई अगर पूरा फोन चौवालीस डिग्री हीट हो जाए ना तो आप हाथ में पकड़ ही नहीं पाएंगे। खैर वैसे हीटिंग को और जानने के लिए मैंने एक घंटे से ज़्यादा का बीजीएमआई भी प्ले किया, तो खेलने के बाद कुछ ऐसे रिजल्ट मिले एंड यहाँ पर भी देखें तो टेम्परेचर नियरली तीनों ही फोन का सेम टाइप ही था। तो भाई हीटिंग का जो भी किस्सा है वो तीनों ही फोन का आप सेम मानकर चलिए, बट सॉफ्टवेयर की माने तो बहुत ही एक्सट्रीम यूज पर फोन हीट होने पर परफॉर्मेंस X6 का ही जल्दी डाउन होगा, बट ऐसा हुआ नहीं, आपने देखा। खैर वैसे बीजीएमआई एक्सपीरियंस की मैं बात करूं तो भाई स्मूथ एक्सट्रीम सेटिंग करके खेलने पर सच में भाई ऐसा कोई बड़ा डिफरेंस मुझे नहीं मिला तीनों में जिसके बारे में आपको बताया जाए। तीनों का ही परफॉर्मेंस अच्छा था एंड थोड़े छोटे मोटे आपको लैग मिलेंगे हॉट ड्रॉप जैसे कंडीशंस में, जो कि नॉर्मल वाली बात है। बट हाँ, तीनों में ही HDR ultra setting करके खेलने पर थोड़ा तीनों ही स्लो फील होते हैं, क्योंकि भाई FPS थोड़ा कम हो जाता है तीनों में, जाहिर सी बात है। बट ये है कि तीनों में जब मैंने हाई परफॉर्मेंस मोड ऑन करके खेला तो HDR ultra में भी थोड़ा बेहतर परफॉर्मेंस Z9 का ही सिर्फ मिल रहा था। तो भाई आपने देखा ना, इस लेवल तक की टेस्टिंग करने पर पता चला कि थोड़ा बेटर Z9 ही है परफॉर्मेंस में। खैर वैसे डिवाइसेस के स्पीड को कंपेयर करने के लिए पहले मैंने तीनों में ही वर्चुअल रैम को एट जी बी पर सेट किया एंड फिर मैंने ऐप ओपनिंग टेस्ट किया, तो पहले इंस्टा खोला, फिर अप डाउन, फिर फिल्मोरा, तो तीनों में ही सेम ओपनिंग स्पीड था। बट जब मैंने यूट्यूब खोला एंड BGMI खोला तो उस टाइम पर दोस्तों X6 ही फास्ट था, वहीं Z9 and 12 plus में 10 से 15 सेकंड का डिले मिला BGMI opening में। अब ऐसा डिफरेंस क्यों मिला ये तो मुझे नहीं समझ में आया, बट एक्सपोर्टिंग वाला डिफरेंस मुझे समझ में आया। जब मैंने दो तीन सेम वीडियोस को एक साथ एक्सपोर्ट किया तो 12 प्लस काफी ज्यादा आगे था, वहीं X6 and Z9 दोनों 15 सेकंड लेट थे। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि सिर्फ 12 प्लस में ही UFS 3.1 का स्टोरेज टाइप दिया गया है, जिसके वजह से रीड एंड राइट स्पीड काफी ज्यादा मिलता है। तो yes, video exporting, copy paste वगैरह में 12 प्लस ही बेटर निकल कर आएगा। वैसे एक इंपॉर्टेंट चीज मैं बता दूं कि इन तीनों ही फोन में 4K video तो रिकॉर्ड कर सकते हैं आप, बट 4K video edit नहीं कर सकते हैं। खैर वहीं बैकग्राउंड में मैंने तीनों ही फोन के साथ आठ ऐप ट्राई किया तो भाई इजीली तीनों ही फ़ोन सात आठ ऐप को हैंडल कर ले रहे थे। तो भाई परफॉर्मेंस का सब कुछ यही था एंड परफॉर्मेंस में तीनों के कोई ऐसा बड़ा डिफरेंस निकल कर नहीं आता है, बट जो भी डिफरेंस निकल कर आता है उसके अकॉर्डिंग दोस्तों Z9 performance में बेस्ट है। खैर अब वहीं सॉफ्टवेयर की बात करें तो तीनों में ही एंड्रॉइड 14 है एंड तीनों का ही OS अलग अलग है एंड X6 MIUI पर रन कर रहा था, बट उसमें नियरली पाँच जी बी का अपडेट आया तो उसमें Xiaomi का हाइपर OS मिल गया एंड उसके बाद से Poco X6 थोड़ा सा और स्मूथ फील होने लगा भाई। एंड वैसे बाकी दोनों का भी एनिमेशन वगैरह काफ़ी स्मूथ है, बट X6 का ही ज़्यादा बेटर स्मूथ फील होता है बाकी दोनों के कंपैरिजन में। एंड वहीं अपडेट प्रॉमिस की ओर देखें तो उसमें भी X6 ही आगे है, क्योंकि X6 में three year of OS update का प्रॉमिस किया गया है। एंड वहीं दोस्तों X6 में ही इसका खुद का डायलर दिया गया है एंड इसके डायलर में खासियत ये है कि कॉल रिकॉर्डिंग करते हुए अनाउंसमेंट नहीं होता है। तो भाई इसका यूआई स्मूथ है, अपडेट भी इसमें ज़्यादा मिल रहे हैं, प्लस इसमें कुछ फीचर्स हैं ऐसे कि जो उन दोनों में नहीं है, इसीलिए सॉफ्टवेयर के मामले में इसके पॉइंट्स मैं बढ़ाऊंगा। बट हाँ, तीनों फोन के कॉन्स की बात करें तो तीनों में ही काफ़ी सारे एड्स मिलते हैं, साथ में ब्लूटवेयर्स भी। बट हाँ, तीनों में ही आप एड्स को कुछ हद तक कम कर पाएंगे पर्सनलाइज एड्स, रिकमेंडेशन को ऑफ करके। एंड 12 प्लस में हॉट गेम्स वगैरह दिए गए हैं एंड इसको कुछ इस तरीके से आप डिसेबल कर पाएंगे। एंड वहीं रही बात ब्लूटवेयर्स की, तो पूरी तरीके से तो नहीं बट काफ़ी हद तक तीनों में आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं। एंड वैसे फीचर की बात करें तो तीनों में जो भी है वो काफ़ी सिमिलर टाइप ही है, चाहे एओडी का सेटिंग हो चाहे स्पेशल एंड एडिशनल फीचर्स ही क्यों ना हो। बट हाँ, एक चीज़ है जो कि मुझे सिर्फ Poco X6 में अच्छा नहीं लगा, वो ये कि जब आप फोन के 60% के ऊपर वाले हिस्से में जाएंगे तो वहां पर आपको बैक का ऑप्शन नहीं मिलता है, मतलब आप बैक कर ही नहीं सकते, क्योंकि ऐसा यूआई को बनाया ही गया है। वहीं बाकी दोनों में ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। तो इस चीज़ को अपडेट में पोको को सही कर देना चाहिए भाई। खैर वैसे अदर स्पेक्स की बात करें तो तीनों ही फोन के काफ़ी सिमिलर्स हैं, बट यार तीनों ही फोन में VoNR का सपोर्ट नहीं दिया गया है, जो कि काफ़ी डिसअपॉइंट करता है, क्योंकि भाई बारह हज़ार के मोटो जी थर्टी फोर में ये फीचर मिल जाता है, तो बीस हज़ार वाले को बारह हज़ार वालों से सीखना चाहिए। वैसे मैंने तीनों ही फोन के सारे सेंसर्स को भी चेक किया, लाइक ऑटो ब्राइटनेस को चेक किया, तो तीनों ही फोन का काफ़ी प्रॉपर वर्क करता हुआ मिला मुझे। एंड वहीं फिंगर एंड फेस अनलॉक में भी मुझे कोई ऐसा बड़ा स्पीड में अंतर देखने को नहीं मिलता है। एंड रही बात जायरोस्कोप की, तो या भाई BGMI में तीनों का ही जायरो काफ़ी प्रॉपर वर्क करता है एंड काफ़ी सिमिलर टाइप था। एंड वहीं बैटरी की बात करें तो कैपेसिटी नियरली तीनों की सेम है, बट ड्रेन टेस्ट रिजल्ट में देखें तो 12 प्लस वीडियो रिकॉर्डिंग में कुछ ज़्यादा ही ड्रेन हुआ। वहीं जब तीनों को फुल चार्ज करने के बाद मैंने छः घंटे बीस मिनट यूज़ किया फ़ोन को, तो 12 प्लस का ही बैटरी सबसे कम बचा था, जिसके चलते 12 प्लस में सोलह सत्रह मिनट का कम बैकअप मिलता है। एंड इतना मैं जरूर कह सकता हूँ कि तीनों ही फ़ोन में हैवी यूज़ करने के बाद भी छः घंटे से ज़्यादा की बैकअप आराम से मिल जाएगी। बट हाँ, चार्जिंग के मामले में सिर्फ भाई X6 ही काफ़ी फास्ट था, सिर्फ 46 मिनट ही लिया जीरो टू हंड्रेड परसेंट चार्ज करने पर, तो इसीलिए चार्जिंग के मामले में X6 के पॉइंट्स बढ़ेंगे। तो भाई ओवरऑल यही रिजल्ट निकल कर आते हैं। एंड पॉइंट्स मैंने क्यों कम ज़्यादा दिए हैं वो आपको एकदम जेन्युइन ही लगेगा अगर आपने पूरा वीडियो देखा है तो। एंड टेबल के अकॉर्डिंग ओवरऑल हर फील्ड में बैलेंस X6 है, बट परफॉर्मेंस वाइज सबसे बढ़िया Z9 है। एंड 12 प्लस भी Z9 के ही काफी क्लोज है। एंड रही बात कैमरे की, तो पिछले वीडियो में ये कुछ पॉइंट्स टेबल निकल कर आए थे एंड इसके पॉइंट्स भी अगर मैं इस वीडियो के पॉइंट्स में मिला दूं तो ओवरऑल बेस्ट iQOO Z9 ही निकल कर आता है। वो इसलिए दोस्तों क्योंकि इस फोन में मेन चीज बढ़िया है, लाइक कैमरा एंड परफॉर्मेंस, बाकी चीजों को आप छोड़ दीजिए। वहीं Poco X6 का कैमरा परफॉर्मेंस तो नहीं, बट यार charger, ports, display and software वगैरह बेस्ट है बाकी दोनों के कंपैरिजन में। एंड वहीं 12 प्लस बस डिस्प्ले के मामले में मात खा गया, नहीं तो सेकंड पोजीशन पर वही रहता।
तो भाई इस वीडियो में इतना ही। कोई डाउट हो तो सवाल पूछिए, नहीं तो आप सभी अपना ख्याल रखिए। मिलते हैं जल्द। जय हिंद, जय भारत।